Very good evening guys, Chandra institute YouTube channel पे मैं आर पी मिश्रा दोस्तों आपका स्वागत करता हूँ। तो दोस्तों जैसा आप जानते हैं, आप आप में से काफ़ी लोग कह रहे थे सर क्वेश्चंस बढ़ा दीजिए, तो आज से दोस्तों क्वेश्चंस कुछ बढ़ा दिए गए हैं। तो अब जो आपको क्वेश्चन मिलेंगे वो नियर अबाउट पंद्रह मिलेंगे आज से, फिर बीस होंगे। और क्वेश्चंस में लगातार दोस्तों प्लीज़ वन लाइनर फैक्ट के तौर पर इसे लिखते जाइए, लगातार क्वेश्चंस की गुणवत्ता बढ़ाई जा रही है। आज का यह लेक्चर केवल दोस्तों सुपर टीटी जीवन कौशल को समर्पित है। तो एक बार देखेंगे जीवन कौशल का आज यह एक क्वेश्चन देखेंगे। मैंने ऑलरेडी आपको डब्ल्यू एच ओ की परिभाषा पहले ही बता दी थी। आज एक और जो जीवन कौशल की परिभाषा है हम उस पर बात करेंगे, पर एक बार क्वेश्चन देखेंगे। जीवन कौशल एक व्यवहार परिवर्तन या विकासशील व्यवहार का नजरिया है जिसका उद्देश्य जीवन के तीन क्षेत्रों ज्ञान, दृष्टिकोण एवं कौशलों के बीच संतुलन स्थापित करना है। यह परिभाषा किसने दी है? ऑप्शन ए डब्ल्यू एच ओ ने, ऑप्शन बी यूनिसेफ ने, ऑप्शन सी विश्व बैंक ने, ऑप्शन डी भारतीय स्वास्थ्य मंत्रालय ने। तो दोस्तों अगर आपको बारीकी से आप इसके ऑप्शन देखिए दोस्तों, तो क्या कह रहा है कि देखिए दोस्तों, ज्ञान का भी मतलब ये नहीं है कि आप पागल ज्ञान लेकर आप पागल घूम रहे हैं सड़क पे, तो इसे ज्ञान नहीं माना जाएगा। दृष्टिकोण का मतलब यह है कि लोगों के प्रति अच्छा दृष्टिकोण रखना। कौशल करते नहीं भाई अब हत्या करना सीखेंगे तो यह तो आतंकवाद है यार, इसको थोड़ी कौशल माना जाएगा। मतलब इन तीनों के बीच बेहतर संतुलन स्थापित करना क्या है, जीवन कौशल है दोस्तों। और बताने की जरूरत नहीं दोस्तों, डब्ल्यू एच ओ बात बिना घुमाए आपको सीधा सीधा बताना चाहूँगा दोस्तों कि आज का यह लेक्चर दोस्तों बेसिकली जीवन कौशल पे है और इस प्रश्न का उत्तर है दोस्तों यूनिसेफ। सही उत्तर है दोस्तों यूनिसेफ। प्लीज नोट्स बनाते जाएँगे दोस्तों। और अब चलेंगे दोस्तों क्वेश्चन नंबर टू पर। तो आज का एक क्वेश्चन नंबर टू, अपनी जिम्मेदारियों एवं कर्तव्यों को समझना कौन सा जीवन कौशल है? फिर से सुनेंगे, अपने जिम्मेदारियों को तथा अपने कर्तव्यों को समझना कौन सा जीवन कौशल है? ऑप्शन ए समानुभूति, ऑप्शन बी स्व जागरूकता, ऑप्शन सी समस्या समाधान, ऑप्शन डी सृजनात्मक सोच। देखिए दोस्तों दस जीवन कौशल बताए हैं डब्ल्यू एच ओ ने जो पूरी दुनिया मानती है दोस्तों। तो मैं हल्का हल्का सबकी व्याख्या देता हूँ, फिर आपको उत्तर दूंगा। देखिए दोस्तों, आपको लग रहा होगा कि समानुभूति सहानुभूति है, पर इसमें अंतर है दोस्तों। देखिए कई बार दोस्तों आदमी कहता नहीं भाई आपको फला आदमी से सहानुभूति होनी चाहिए, पर आपके जान, आपको जान का आश्चर्य होगा दोस्तों, सहानुभूति से भी तगड़ा शब्द समानुभूति है। सम मीन्स है बराबर, अनुभूत मीन्स अनुभव करना दोस्तों। मतलब दोस्तों अपने आप को दूसरे की जगह अगर हम रख कर सोचें तो हम उसके बारे में बेहतर सोच पाएंगे। देखिए दोस्तों कहने का अर्थ क्या है, जैसे आप सिंपली समझिए भाई एक आदमी सड़क पर किसी को टक्कर मार देता है, गली से निकल रही नहीं रहा, निकल रहा है और देख नहीं पाया, बाइक से या किसी फोर व्हीलर से टक्कर लग गई, भीड़ उसको पीटना शुरू कर देती है।
पर एक भी आदमी नहीं सोचता दोस्तों कि यह टक्कर उससे भी तो लग सकती थी। या दोस्तों कोई आदमी फटा कपड़ा पहन के जा रहा है, हम एकदम हंस रहे हा हा करके हंस रहे यार देखो यार ये तो फटे कपड़े। पर ज़रा दोस्तों अगर हम सोचो आज हम उसकी जगह होते और हमारी स्थिति खराब होती तो हम भी तो फटे कपड़े ही पहन के निकलते। इसलिए दोस्तों खुद को दूसरे की जगह रखकर सोचने पर हमें बेहतर समझ होती है, यह समानुभूति है। खुद से खुद की जिम्मेदारियाँ निभाना दोस्तों स्वजागरूकता है, जो हमारा उत्तर भी है। किसी प्रॉब्लम को सॉल्व करना समस्या समाधान है और नवीन सोच, नए सृजन, नए आविष्कार, नए प्रकार के प्रोडक्ट बनाना दोस्तों सृजनात्मकता है दोस्तों। तो मुझे यकीन है दोस्तों आप समझ ही गए होंगे। अपनी जिम्मेदारियों एवं कर्तव्यों को समझना कौन सा जीवन कौशल है दोस्तों। तो अपनी जिम्मेदारियों और अपने कर्तव्यों को दोस्तों खुद से समझना आप समझ ही गए होंगे। The right answer is guys B, स्व जागरूकता है, मतलब सेल्फ अवेयरनेस। आप अपने से, मतलब दोस्तों कहने का अर्थ क्या है, आपको सुबह ड्यूटी जाना है तो अब घर वाले आपको उठा के ड्यूटी भेजे तो आपकी ड्यूटी करने का कोई मतलब नहीं। अगर आपको ड्यूटी जाना है तो आपको सुबह खुद अपने आप से दोस्तों उठ जाना चाहिए। तो दोस्तों आई बिलीव आप समझ ही गए होंगे इसका उत्तर है सेल्फ अवेयरनेस, या इसी को हम लोग हिंदी में बोलते हैं स्व जागरूकता। चलेंगे दोस्तों अगला क्वेश्चन, किसी कंपनी द्वारा, देखेंगे दोस्तों, किसी कंपनी द्वारा प्रयोग किया जाने वाला विशेष व्यापार चिन्ह क्या कहलाता है? दोस्तों यह एक बहुत मज़ेदार क्वेश्चन है। जीवन कौशल आपका एक जीवन कौशल में एक चैप्टर है जिसको हम व्यावसायिक नैतिकता या व्यावसायिक आचरण और नीति कहते हैं। दोस्तों किसी कंपनी द्वारा प्रयोग किया जाने वाला व्यापार चिन्ह क्या कहलाता है? Option A copyright, option B trademark, option C patent, option D hallmark. तो मैं दोस्तों आज आपको सारे बताऊंगा, ये चारों इंपॉर्टेंट हैं। देखिए दोस्तों, जैसे आपने कोई किताब लिखी है तो आपने सुना होगा, तो या आपने कोई नॉवल लिखा है तो आपने देखा होगा कई आजकल फिल्मों में पायरेसी के केसेज आते हैं। आपने सुना होगा एक आदमी का गाना दूसरा आदमी गा देता है, या एक आदमी ने जो किताब लिखा है उसको तोड़ मरोड़ कर किसी दूसरे आदमी ने किताब लिख दी। दोस्तों एक मूल लेखक की किताब को कोई दूसरा यूज न कर पाए तो उसको उसके अधिकार देना दोस्तों आपने पढ़ा होगा कॉपीराइट होता है। ट्रेडमार्क दोस्तों क्या होता है? एक विशेष व्यापार चिन्ह, जैसे आपने देखा होगा अलग-अलग कंपनियों का लोगो होता है, एक खास चिन्ह होता है जो दूसरी कंपनी यूज नहीं कर सकती, उसे हम ट्रेडमार्क करते हैं। दोस्तों पेटेंट क्या होता है? पेटेंट आपने सुना होगा जब किसी आदमी के पास मालिकाना, मालिकाना हक होता है दोस्तों, तो आपने देखा होगा जैसे आप, अ, मतलब कोई दवा बनाते हो तो आपको उस प्रोडक्ट का, उस उत्पाद का असली मालिक आप हैं, इसको जो अधिकार दिया जाता है दोस्तों वह पेटेंट कहलाता है। आपने कहते नहीं हमने भाई इस प्रोडक्ट का पेटेंट करा रखा है। और सोने की शुद्धता का मानक दोस्तों क्या होता है? हॉलमार्क होता है। इसलिए दोस्तों अब आप समझ ही गए होंगे सही उत्तर है व्यापार चिन्ह, इसलिए उत्तर होगा trademark. The right answer is guys trademark, B for Bombay is the right answer. और अब चलेंगे दोस्तों क्वेश्चन नंबर फोर पर। तो let's go to question number four. तो question number four is going to be, पुरस्कार देते समय किन बातों का, देखिए गाइस हम बेसिकली एजुकेशन में ले रहे हैं कि अगर आप शिक्षा में पुरस्कार दे रहे हैं तो आपको किन बातों का ध्यान रखना चाहिए। पहला, पुरस्कार की राशि छोटी हो। बी, पुरस्कार में पढ़ाई लिखाई या दैनिक जीवन से जुड़ी वस्तुएँ दी जाएँ। सी, हो सके तो पुरस्कार अमूर्त हो। डी, उपरोक्त सभी। देखिए दोस्तों, ऐसा माना जाता है दोस्तों कि अब जरा आप सोचो कक्षा एक के बच्चे को आप एक लाख रुपया पुरस्कार देते हो तो मुझे नहीं लग रहा है वो पढ़ने आएगा, वो तो आराम से खाएगा पिएगा मस्त रहेगा और सोएगा। तो दोस्तों कहा जाता है पुरस्कार की राशि हमेशा छोटी हो। पुरस्कार एक मतलब एक, एक प्रदर्शन को सुधारने के लिए प्रोत्साहन होता है, न कि आदमी को धनी बनाने का टारगेट, ताकि वो और अच्छा कर सके। हाँ, पुरस्कार में देखिएगा, एक छोटे बच्चे को पुरस्कार में अब आप मर्सिडीज बेंज कार थोड़ी देंगे, आप उसको बी एम डब्ल्यू नहीं देंगे, आप उसको एप्पल का पचास हज़ार का फ़ोन नहीं देंगे, बल्कि आप उसको पेन, कॉपी, पढ़ाई लिखाई की चीज़ें देंगे। और हो सके तो पुरस्कार अमूर्त हो। देखिए दोस्तों, होता क्या है ना, कहा गया है दोस्तों कि सबसे बड़ा पुरस्कार प्रशंसा होता है। तो अगर हो सके तो पुरस्कार दी, क्योंकि दोस्तों क्या होता है, मूर्त पुरस्कार में बच्चों के आपस में ईर्ष्या कह रही यार इस बगल वाले को ट्रॉफी मिली है, मुझे तो कुछ नहीं मिला, इसका हाथ पैर तोड़ के ट्रॉफी ले चलो। दोस्तों कहा जाता है कि मूर्त पुरस्कार से ईर्ष्या उत्पन्न हो सकती है, इसलिए प्रशंसा कर दो, बड़ाई कर दो, मोनिट मतलब और कोई दे दो आप छात्र, मतलब कहने करते हो सके दोस्तों तो आप अमूर्त पुरस्कार को मूर्त से ज़्यादा बेहतर माना गया है। तो मुझे यकीन है दोस्तों आप समझ ही गए होंगे, इसके चारों तीनों ही ऑप्शन सही हैं, इसलिए इसका उत्तर होगा दोस्तों उपरोक्त सभी या D for Denmark is the right answer. और अब चलेंगे दोस्तों भारतीय दर्शन में कुल कितने मूल्य हैं दोस्तों। यह एक मज़ेदार क्वेश्चन है दोस्तों। अगर आपने दोस्तों पढ़ा होगा, आपने सुंदरकांड पढ़ा होगा या आपने बहुत सारे धार्मिक ग्रंथ पढ़े होंगे दोस्तों, तो भारतीय दर्शन में कुल कितने मूल्य हैं? ऑप्शन ए छः, ऑप्शन बी आठ, ऑप्शन सी पाँच, ऑप्शन डी चार। तो देखिए दोस्तों, अगर हम भारतीय दर्शन की बात करें तो आपने सुना होगा हमारे यहाँ चार मूल्य होते हैं, चार प्रकार के मूल्य हमारे यहाँ होते हैं। पहला अर्थ, धर्म, काम, मोक्ष, आपने सुना होगा। तो दोस्तों यह चार मूल्य होते हैं, इसलिए आप समझ ही गए होंगे अर्थ, धर्म, काम, मोक्ष। तो दोस्तों सही उत्तर है डी फॉर डेनमार्क। सही उत्तर दोस्तों क्या है? डी फॉर डेनमार्क, इसलिए सही उत्तर होगा दोस्तों चार, और इसलिए इस प्रश्न का उत्तर होगा डी फॉर डेनमार्क अगेन। और अब चलेंगे दोस्तों क्वेश्चन नंबर छः पे, भारतीय दर्शन में कौन सा पारलौकिक मूल्य माना जाता है? मतलब दोस्तों ऐसा कौन सा मूल्य है जो इस लोक के लिए नहीं उस लोक के लिए होता है दोस्तों। तो दोस्तों भारतीय दर्शन देखिए दोस्तों, अर्थ होता है धन धान्य, तो यह आप जिंदा के इसी लोक में करेंगे। धर्म देखिए दोस्तों, तपस्या, अच्छा कार्य करना, मानवीयता को करना, गरीबों की मदद करना, भगवान का भजन करना। पर दोस्त धर्म भी तो तभी होगा जब आप जिंदा रहोगे। काम दोस्तों, आप इसे काम भावना, सेक्सुअल इंस्टिंक्ट से भी इसका मतलब है, इच्छा रखना भी दोस्तों इसका अर्थ है, और यह भी दोस्तों शरीर है तभी होगा। पर दोस्तों हमारे धर्म में मोक्ष ऐसा माना जाता है दोस्तों कि जिसे मोक्ष प्राप्त हो जाता है उसे जीवन मृत्यु से छुटकारा मिल जाता है दोस्तों। इसलिए आप समझ गए होंगे दोस्तों, पारलौकिक जो परलोक का मूल्य है दोस्तों, उस मूल्य को हम लोग क्या कहते हैं दोस्तों, मोक्ष कहते हैं। इसलिए मुझे यकीन है आप समझ गए हैं दोस्तों। इसका सही उत्तर है सी फॉर चेन्नई। तो फिर से देखें दोस्तों, अर्थ, धर्म, काम, यह लौकिक मूल्य है, जबकि मोक्ष हमें स्वर्ग की प्राप्ति या परलोक के लिए होता है, इसलिए यह दोस्तों पारलौकिक मूल्य है। तो मुझे यकीन है दोस्तों आप समझ गए होंगे। इस प्रश्न का उत्तर है सी फॉर चेन्नई। और अब चलेंगे दोस्तों, मानव जीवन का आधार क्या है दोस्तों। एक मज़ेदार क्वेश्चन, मानव जीवन का, एक बार देखिए दोस्तों, यह क्वेश्चन कई एग्जाम में आ चुका है, इसलिए मैंने इसको लिया है। मानव जीवन का आधार क्या है, एक बार आप ऑप्शन देखेंगे, ए व्यवसाय, बी धर्म, सी नैतिकता, डी मूल्य। एक बार दोस्तों आपको ऐसा लग रहा होगा कि इसका उत्तर मूल्य होगा दोस्तों, पर गलत है। आपको लगेगा धर्म इसका उत्तर है, यह भी गलत है। पर दोस्तों जरा आप सोचिए, क्या धर्म भी तभी तो करोगे जब आप जिंदा रहोगे? नैतिकता आदमी भाई ठीक है, मुझे गरीबों की मदद करनी है, उन्हें भूखों को खाना खिलाना है, पर यह नैतिकता तभी तो होगी जब मेरे पेट में खाना जाएगा, मैं जिंदा रहूँगा तभी तो दूसरे को जिंदा रख पाऊँगा। इसलिए दोस्तों यहाँ पर नैतिकता में इस प्रश्न में मत फंसिएगा। मानव जीवन का आधार है दोस्तों, हम अपनी रोजी रोटी, अपने जीवन को चलाने के लिए, कोई जीवन यापन करने के लिए कोई काम धंधा करते हैं, कोई बिजनेस करते हैं, कोई श्रमिक कार्य करते हैं दोस्तों, वही इसका उत्तर है। तो दोस्तों आप समझ ही गए होंगे, यह क्वेश्चन कई जगह मानव जीवन का आधार दोस्तों व्यवसाय को माना गया है। किसको माना गया है दोस्तों? व्यवसाय को माना गया है। इसको दोस्तों अब चलेंगे क्वेश्चन नंबर, क्वेश्चन नंबर एट, व्यावसायिक नैतिकता के कितने प्रकार हैं दोस्तों। देखिए दोस्तों, आपके सिलेबस में चैप्टर है व्यावसायिक आचरण और नीति। तो दोस्तों व्यावसायिक नैतिकता के कितने प्रकार हैं? तो दोस्तों व्यावसायिक नैतिकता के एक बार देखेंगे दोस्तों, व्यावसायिक नैतिकता के कितने प्रकार हैं दोस्तों? ऑप्शन ए तीन, ऑप्शन बी पाँच, ऑप्शन सी छः, ऑप्शन डी दो। तो दोस्तों हम देखेंगे। तो दोस्तों आपको थोड़ा सा हम बता दें, व्यावसायिक आचरण और नीति जिसे हम व्यावसायिक नैतिकता कहते हैं, यह वास्तव में दोस्तों दो प्रकार की होती है दोस्तों। इसे एक को कहा जाता है प्रामाणिक नैतिकता, दूसरे को कहा जाता है वर्णनात्मक नैतिकता। देखिए दोस्तों, कुछ चीज़ें प्रमाण के रूप में दिखाई जा सकती हैं, पर दोस्तों आप अच्छी तरह से जानते हैं कुछ चीज़ें हैं जो दिखे से ईमानदारी को नहीं दिखाया जा सकता, कठिन परिश्रम को नहीं दिखाया जा सकता, इसे महसूस किया जा सकता है। पर जैसे आप यह चित्र देख रहे हो, इस क्वेश्चन को आप देख रहे हो, पर क्या आप ईमानदारी को देख पा रहे हो दोस्तों? नहीं। तो दोस्तों कहने का अर्थ क्या है कि जो दिखाई नहीं पड़ता दोस्तों उसे वर्णनात्मक कह सकते हैं, और जिसका प्रमाण के रूप में प्रस्तुत कर सकते हैं वह प्रामाणिक नैतिकता है दोस्तों। जैसे कहने का अर्थ क्या है दोस्तों, जज के लिए वर्णनात्मक नैतिकता नहीं चलेगी दोस्तों, कानून अदालत सबूत माँगता है, इसलिए वहाँ प्रामाणिक नैतिकता चलेगी। तो दोस्तों व्यावसायिक नैतिकता के दो प्रकार हैं। अभी क्वेश्चन दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको हल्का सा लिख दे रहा हूँ, I am P, it's important दोस्तों। तो इसमें दोस्तों दो प्रकार हैं, पहली नैतिकता को हम प्रामाणिक नैतिकता कहते हैं और दूसरे को हम क्या बोलते हैं दोस्तों, वर्णनात्मक नैतिकता। तो इसलिए आप समझ ही गए होंगे दोस्तों, इसका उत्तर है डी फॉर डेनमार्क। और अब चलेंगे दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन पे, क्वेश्चन नंबर नाइन, शिक्षा में कौन सी नैतिकता पाई जाती है दोस्तों? तो आप खुद भी समझ गए होंगे, अभी मैंने आपको देखिए पीछे बताया भी था कि वर्ण दोस्तों व्यावसायिक नैतिकता दो प्रकार की होती है, प्रामाणिक और वर्णनात्मक। सी दोनों, डी दोनों में से कोई नहीं। हमारे ऑप्शन एक बार देखेंगे, फिर से क्वेश्चन पढ़ता हूँ। शिक्षा में कौन सी नैतिकता पाई जाती है? ऑप्शन ए प्रामाणिक, ऑप्शन बी वर्णनात्मक, ऑप्शन सी दोनों, ऑप्शन डी दोनों नहीं। तो दोस्तों मैंने आपको बोला कि शिक्षा में हम चीज़ों को वर्णन कर सकते हैं, प्रमाण के तौर पर हर चीज़ दिखाई नहीं जा सकती दोस्तों। जैसे दोस्तों आप एग्जाम में आप बैठे हो, आपको पता है कि एच टू ओ का कॉम्बिनेशन क्या होगा, तो आप बोलेंगे पानी होगा, पर क्या आप तुरंत एग्जाम में इसे दिखा सकते हो? नहीं, पर आप इसे वर्णन कर सकते हो दोस्तों। मुझे यकीन है आप मेरी बात समझ पा रहे हैं।
भाई अगर लैब नहीं है, आप दसवीं का एग्जाम दे रहे हो, आपसे पूछा जाए कि दोस्तों के केमिकल कंपोजिशन लिखिए, तो क्या आप उस समय दिखाई थोड़ी पड़ता है प्रोटॉन कहाँ है, इलेक्ट्रॉन्स कहाँ है, पर आप वर्णन करते हो दोस्तों। इसलिए मुझे यकीन है आप समझ रहे होंगे, शिक्षा में प्रामाणिक की जगह ज़्यादातर पाई जाती है कौन सी नैतिकता, वर्णनात्मक नैतिकता। So B for Bombay is the right answer दोस्तों। और अब चलेंगे दोस्तों क्वेश्चन नंबर टेन पे। क्वेश्चन नंबर टेन, व्यक्तित्व का मूल्य आधारित विभाजन किसने प्रस्तुत किया? ये क्वेश्चन भी दोस्तों इस वाले चैप्टर में जो आपने सुना होगा, हमारे आपके जीवन कौशल में एक और छोटा सा चैप्टर है मानवीय एवं संवैधानिक मूल्य। तो दोस्तों वहाँ से क्वेश्चन है, व्यक्तित्व का मूल्य आधारित विभाजन किसने प्रस्तुत किया है? Option A Kretschmer, option B Sheldon, option C Sprenger, option D Hippocrates. तो दोस्तों आपने पढ़ा सुना भी होगा, स्प्रेंजर ने व्यक्तित्व का मूल्य आधारित विभाजन प्रस्तुत किया है, जिसमें दोस्तों मैं आपको हल्का सा बता देना चाहता हूं, आप लिख लेना नोट्स बना के। उसमें उन्होंने पाँच मूल्य बताए हैं दोस्तों। पहला धार्मिक मूल्य, दूसरा कल आर्थिक मूल्य, तीसरा सामाजिक मूल्य, चौथा राजनीतिक मूल्य और पांचवा दोस्तों जैसे आपके कवि हो गए, चित्रकार हो गए, उसे हम कलात्मक मूल्य कहते हैं दोस्तों। तो इस प्रकार से पाँच प्रकार का जो मूल्य आधारित डिवीजन प्रस्तुत किया है दोस्तों यह स्प्रेंजर ने। फिर से एक बार सुनेंगे, धा दोस्तों फिर से सुनेंगे, धार्मिक, आर्थिक, सामाजिक, कलात्मक एवं राजनीतिक, यह पाँच प्रकार के मूल्य बताए हैं किसने? स्प्रेंजर ने दोस्तों। और अब चलेंगे क्वेश्चन नंबर इलेवेंथ पे दोस्तों। क्वेश्चन नंबर इलेवेंथ, अभिप्रेरणा की शुरुआत कहाँ से होती है? देखिए दोस्तों, सिंपल सी बात क्या है, ऑप्शन एक बार सुन लेंगे। आवश्यकता, ऑप्शन बी दोस्तों प्रणोद, ऑप्शन सी प्रोत्साहन, ऑप्शन डी सब सभी। देखिए दोस्तों, ये तीनों तत्व ही महान क्लार्क हल ने बताए हैं दोस्तों, पर आ, आपको हल्का सा समझाना चाहूँगा। देखिए दोस्तों, सिंपल सी बात क्या है कि जैसे एक आदमी जा रहा है और कहीं पे मांसाहारी भोजन मिल रहा है। अब मैं मांसाहारी व्यक्ति नहीं हूँ दोस्तों, तो वो भोजन कितना भी क्यों ना फ्री में मिल रहा हो, मैं उसको नहीं लूँगा, क्योंकि मेरी उससे आवश्यकता नहीं जुड़ी है दोस्तों। सिंपल सी बात क्या है दोस्तों कि अगर आप सोचो कोई आदमी, भाई मैं अब सिंपल सी बात समझिए, अभी मैंने तीन ग्लास पानी ठूस करके गला पी लिया दोस्तों। अब कोई आदमी बिस्लेरी दे या मुझे कितनी भी ठंडी चीज़ दे, भाई ये ग्लास और पी लो, अरे यार पेट में जगह होगी तभी तो पीऊँगा, तो उसके प्रति मैं अभिप्रेरित तब तक नहीं हो सकता दोस्तों जब तक कि मुझे उसकी क्या ना हो दोस्तों, आवश्यकता ना हो। तो मुझे यकीन है दोस्तों आप इस बात को समझ ही गए होंगे, अभिप्रेरणा तब तक शुरू नहीं हो सकती जब तक व्यक्ति को किसी वस्तु की क्या ना हो, आवश्यकता ना हो। तो दोस्तों आवश्यकता से जो तनाव पैदा होता है, देखिए दोस्तों भोजन आवश्यकता है दोस्तों, एक बार आप तीनों शब्दों को सुन लेंगे। भोजन आवश्यकता है, पर दोस्तों एक बार आवश्यकता ने जन्म ले लिया तो जो तनाव पैदा होता है उसे दोस्तों हम क्या कहते हैं, प्रणोद। अब देखिए दोस्तों, भोजन आवश्यकता है पर भोजन नहीं दौड़ाता है, दौड़ाती है भूख, और भूख दोस्त क्या कहलाती है, प्रणोद। और दोस्तों जो चीज़ आपके भूख को मिटाए वह प्रोत्साहन है भोजन की प्राप्ति। तो दोस्तों आप समझ गए होंगे तीनों शब्द आपस में जुड़े हों, पर शुरुआत तो तीनों की आवश्यकता से ही होगी दोस्तों, इसलिए अभिप्रेरणा की शुरुआत होती है दोस्तों किससे, आवश्यकता से। इसलिए दोस्तों A for April is the right answer, A for America is the right answer. और अब चलेंगे दोस्तों क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, अभिप्रेरणा का प्रत्याशा सिद्धांत किसने दिया दोस्तों? दोस्तों यह क्वेश्चन आया है, शायद लास्ट ईयर ही आया था, तो मैं चाहूँगा दोस्तों चैट में भी आया था ये क्वेश्चन। अभिप्रेरणा का प्रत्याशा जिसे हम एक्सपेक्ट, देखिए दोस्तों आप सभी जानते हैं मैकडूगल ने दिया है किसका, मूल प्रवृत्ति का अभिप्रेरणा का सिद्धांत दोस्तों, और हल ने दिया है सबलीकरण का सिद्धांत, और पदानुक्रमित मार्ग का सिद्धांत दिया है दोस्तों किसने, मैस्लो ने। देखिए दोस्तों प्रत्याशा का सिद्धांत केवल इतना ही कहता है, आप समझिए प्रत्याशा क्या होती है दोस्तों, जिसे आप आम भाषा में आशा कहते हैं, भाई मेरी आशा है कि मुझे इतना फायदा होगा। तो दोस्तों कहने का अर्थ क्या है कि जो आदमी जितनी आशा से, भाई जैसे मुझे एक मजदूर हूँ, मुझे एक काम पे लगाया गया कि भाई ठीक है आप शाम तक काम करो, आपको फला रुपया, इतना रुपया आपको मजदूरी दी जाएगी। अब दोस्तों मैं उस मजदूरी के लालच में काम करता हूँ। अगर आप ज़रा सोचिए, मुझे मजदूरी शाम को नहीं दी गई तो मैं कितना प्रेरित होऊंगा, क्या मैं अगले दिन काम पे आऊँगा? उत्तर है नहीं दोस्तों। तो कहने का अर्थ है दोस्तों कि आदमी हर कार्य से, देखिए दोस्तों मैं आपको बहुत आम आदमी की भाषा में समझा रहा हूँ, हर आदमी किसी कार्य से कुछ उम्मीद रखता है। अगर वह उम्मीद और असली फ़ायदा दोनों मैच करते हैं दोस्तों, तभी वह प्रेरित होता है। इसी को हम एक्सपेक्टेंसी थ्योरी ऑफ मोटिवेशन कहते हैं दोस्तों। और इसे दिया है एक महान विद्वान ने जिनका नाम है विक्टर व्रूम। देखेंगे दोस्तों सही उत्तर है विक्टर व्रूम, इसलिए सही उत्तर हो जाएगा दोस्तों बी फॉर बॉम्बे। तो दोस्तों समझ ही गए होंगे, इसका उत्तर है बी फॉर बॉम्बे। और दोस्तों मैं चाहता हूँ इसको आप आराम से याद कर लेना दोस्तों, यह मज़ेदार क्वेश्चन है। और अब चलेंगे दोस्तों क्वेश्चन नंबर थर्टीन पर, अभिप्रेरणा छात्र में। देखिए दोस्तों अभिप्रेरणा की दोस्तों मैंने कई लेक्चर में आपको बोला है, दो परिभाषाएं हैं जो बहुत आती हैं। इसमें मैं एक बार क्वेश्चन पढ़ देता हूँ। अभिप्रेरणा छात्र में रुचि उत्पन्न करने की कला है, यह परिभाषा किसने दी है? ऑप्शन ए मैकडूगल ने, ऑप्शन बी गुड ने, ऑप्शन सी रॉस ने, ऑप्शन डी थॉम्सन ने। देखिए दोस्तों आपने सुना होगा दोस्तों कि देखिए दोस्तों दो परिभाषाएं हैं, एक गुड की परिभाषा है वो भी मैं आपको बता देना चाहता हूँ। गुड की परिभाषा कहती है किसी कार्य को आरंभ करना, जारी रखना और नियमित बना देना दोस्तों क्या कहलाता है? अभिप्रेरणा कहलाता है। तो दोस्तों एक बात तो साफ है, और मैकडूगल की परिभाषा क्या है कि अभिप्रेरणा मूल प्रवृत्ति से उत्पन्न होती है। और दोस्तों यह उत्तर है वास्तव में थॉम्सन। दोस्तों यह परिभाषा इसलिए बहुत इंपॉर्टेंट है कि दोस्तों बेसिकली जो परिभाषाएं बनती हैं वो आम आदमी को देखकर बनती हैं, पर यह परिभाषा डायरेक्ट छात्र पे है। देखिए आपने परिभाषा एक बार फिर से दिखाता हूँ, अभिप्रेरणा छात्र में रुचि उत्पन्न करने की कला है दोस्तों। तो यह परिभाषा दी है दोस्तों किसने? थॉम्सन ने। और यह परिभाषा फिर से दोस्तों यहाँ लिख दे रहा हूँ, this question is going to be important, यह थोड़ा सा इम्पोर्टेंट रहेगा दोस्तों, मैं चाहूँगा इसको आप नोट्स में लिख लेंगे दोस्तों। तो इसका उत्तर है दोस्तों थॉम्सन। अभिप्रेरणा छात्र में रुचि उत्पन्न करने के सिंपल सी बात है दोस्तों, कोई भी विद्यार्थी पढ़ने के लिए तभी तो प्रेरित होगा दोस्तों जब उसके अंदर वो रुचि होगी। भाई मुझे जो चीज़ पसंद है उसे मैं करने के लिए अपने आप प्रेरित होऊंगा दोस्तों। और अब चलेंगे दोस्तों क्वेश्चन चौदह, सेकंड लास्ट क्वेश्चन। मैस्लो ने अपने सिद्धांत में कुल कितने प्रकार की मांगें बताई हैं? ऑप्शन दो, ऑप्शन ए दो, ऑप्शन बी तीन, ऑप्शन सी पाँच, ऑप्शन डी छः। तो दोस्तों हम सभी जानते हैं मैस्लो के सिद्धांत को हम पदानुक्रमित मांग का या नाभिकीय मांग का भी सिद्धांत कहते हैं दोस्तों, आपने पढ़ा होगा। और उसमें उन्होंने दोस्तों मांगे एक बार देखेंगे, जैविकी मांग,
देखिए दोस्तों, उन्होंने कौन कौन सी मांगे बताई है। जैविकी मांग बताई है उन्होंने, सुरक्षा मांग बताई है, प्रेम और लगाव मांग बताई है, सम्मान मांग बताई है दोस्तों, और लास्ट में उन्होंने स्वयथार्थीकरण या आत्मसिद्धिकरण या स्वयं सिद्धिकरण बताया है दोस्तों। तो दोस्तों ऐसा माना जाता है कि पहले आदमी को रोटी, कपड़ा, भोजन चाहिए दोस्तों शरीर ढकने के लिए। तो दोस्तों यह हमारी शारीरिक मांग है, इसलिए इसे हम जैविकी मांग कहते हैं, जो सबसे निचली मांग है दोस्तों। उसके बाद आपको दोस्तों सुरक्षा चाहिए, भाई का आदमी चाहेगा भाई वो घर में रहे, पानी बारिश से बचे। फिर लास्ट में दोस्तों रिश्तेदार, नातेदार, विवाह, पति पत्नी, नातेदार, मित्र, यार, यह सब दोस्तों प्रेम और लगाव मांग है जो तीसरी लाग है। और एक बार दोस्तों परिवार सब कुछ आ जाता है, फिर लड़ाई शुरू होती है दोस्तों वर्चस्व की। जैसे हमारे हिंदी, हमारे देहाती समाज में कहते हैं तू बड़ा कि मैं बड़ा दोस्तों। लोग दो दोस्त एक बार मोहल्ले में ग्राम प्रधान का चुनाव लड़ जाते हैं दोस्त गाँव में, और देखते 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 दोस्ती दुश्मनी में बदल जाती है दोस्तों, क्योंकि सम्मान की लड़ाई दोस्तों पहचान की लड़ाई होती है। और लास्ट में अपने जीवन का सबसे बड़ा लक्ष्य प्राप्त कर लेना दोस्तों स्वयथार्थीकरण कहलाता है। तो आपने देखा दोस्तों कि उन्होंने कुल पाँच मांगे बताई हैं दोस्तों। मैस्लो को मैं किसी क्वेश्चन में और विस्तृत लूँगा दोस्तों। तो ये रही दोस्तों C is the right answer पाँच। और अब चलेंगे दोस्तों क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, आज का अंतिम क्वेश्चन दोस्तों देखेंगे। फ्रायड ने मृत्यु इच्छा को क्या कहा है दोस्तों? फ्रायड ने मृत्यु इच्छा को क्या कहा है दोस्तों? यह क्वेश्चन भी दोस्तों इंपॉर्टेंट लगा रहा हूँ, ये क्वेश्चन भी कई एग्जाम में आ चुका है। तो दोस्तों फ्रायड ने मृत्यु इच्छा को क्या कहा है? इरोस, थैनाटोस, इड, लिबिडो। दोस्तों ये चारों ही शब्द ऑस्ट्रिया के निवासी थे महान सिगमंड फ्रायड, उनकी भाषा से हैं, इसलिए आपको थोड़ा सा अजीब लग सकते हैं। देखिए दोस्तों सिंपल सी बात है यार, आप समझो। फ्रायड के सिद्धांत को हम जीवन इच्छा या मृत्यु इच्छा का सिद्धांत कहते हैं, जिसे फ्रायड अपनी भाषा में, ये फ्रायड के चार बड़े शब्द हैं जो मैं आपको कभी बताना चाहूँगा। इरोस, देखिए दोस्तों अब आपका रिजल्ट बढ़िया आ रहा है यार, आपका बिजनेस अच्छा चल रहा है, मन मुताबिक आप, आपकी नौकरी मिली है, आपका हर काम बढ़िया चल रहा है, तो आदमी क्या पागल है यार, कुएँ में कूदेगा? हर आदमी जीवन की तरफ जाएगा। पर ज़रा सोचिए, हर तरफ से बुरा समाचार आ रहा हो, बिजनेस में घाटा हो रहा हो, तमाम चीज़ें नुकसान पहुंचा रही हो, तो आदमी जिंदा होकर भी लगता है फ्रस्ट्रेट हो जाता है, हटाओ यार इससे बढ़िया तो मर जाना ही ठीक है। उसको लगता है यार जीवन निरर्थक है यार, हे भगवान मुझे उठा लो। यह दोस्तों मृत्यु इच्छा कहलाती है। और अचेतन मन आपने पढ़ा होगा दोस्तों, उसे इड कहते हैं, और काम भावना को महान सिगमंड फ्रायड लिबिडो बोलते थे दोस्तों। तो दोस्तों आप समझ ही गए होंगे, जीवन इच्छा को इरोस कहते हैं, पर यहाँ बात मृत्यु इच्छा की की गई है दोस्तों, तो बी है थैनाटोस। फिर से सुनेंगे दोस्तों, सही उत्तर है बी थैनाटोस।
फ्रायड ने दोस्तों मृत्यु इच्छा को थनाटोस कहा। एक बार फ्रायड के सिद्धांत को हल्का सा फिर से सुनेंगे दोस्तों। फ्रायड ने कहा कि जब जीवन में सब कुछ अच्छा चल रहा है तो हर आदमी जीना चाहता है कि नहीं यार, मुझे नौकरी मिल गई है, मैं अच्छे से लाइफ को सेट करना चाहता हूँ। मतलब दोस्तों, सफलता जीवन की तरफ ले जाती है और असफलता, जिसे हम फ्रायड मृत्यु इच्छा कहता है, जिसे हम ऑस्ट्रिया की भाषा में थैनाटोस कहते हैं दोस्तों, वो मृत्यु की तरफ ले जाती है दोस्तों। ऐसा महान सिगमंड फ्रायड का मानना था। दोस्तों मुझे यकीन है आपको लगातार मटेरियल दिया जा रहा है, लगातार दोस्तों नोट्स दी जा रही है, तो मैं चाहूँगा दोस्तों कि आप निश्चित ही एक बार, मैं चाहता हूं दोस्तों कि आप इन क्वेश्चंस को जैसा आप देख रहे हैं लगातार नए नए क्वेश्चंस बना रहा हूं दोस्तों। और फिर से आपको एक बार रिक्वेस्ट करूंगा, आप में से जिन लोगों ने दोस्तों अभी तक टेलीग्राम का चैनल, ये देखिए दोस्तों, इन मैटर्स को PDF में भी टेलीग्राम में दिया जा रहा है, तो मैं चाहूँगा दोस्तों व्याख्या के लिए आप ज़रूर वीडियो देखें, पर आप मैटर के लिए चन्द्रा इंस्टीट्यूट का टेलीग्राम चैनल भी ज्वाइन कर सकते हैं दोस्तों। आपको कुछ भी नहीं करना है, अगर आपके पास टेलीग्राम का ऐप है तो आप उस ऐप पर लिखिए चन्द्रा इंस्टीट्यूट इलाहाबाद और नीचे ज्वाइन का ऑप्शन आएगा, ज्वाइन कर लीजिए। आप जानते हैं कैसे ज्वाइन करना है। और अगर आपने टेलीग्राम दोस्तों नहीं इंस्टॉल किया है तो प्लीज़ टेलीग्राम इंस्टॉल करें, गूगल प्ले स्टोर या आपका ऐप स्टोर है, अगर एप्पल जैसे फ़ोन यूज कर रहे हैं आप, तो आप वहाँ पे जा कर के ऐप स्टोर से या गूगल प्ले स्टोर से आप प्लीज़ इंस्टॉल कर लें और फिर उसमें चन्द्रा इंस्टीट्यूट इलाहाबाद लिखकर ज्वाइन कर लें। दोस्तों लगातार आपके फीडबैक बहुत ही अच्छे आ रहे हैं दोस्तों, आपके फीडबैक लगातार पढ़ रहा हूँ, मुझे बहुत खुशी है दोस्तों कि मैं आपको पढ़ा रहा हूँ, आप जैसे स्टूडेंट मुझे मिले हैं। तो दोस्तों please keep on watching Chandra institute. Lockdown दोस्तों तीन मई तक बढ़ा दिया गया है, तो मैं चाहूँगा प्लीज़ लॉकडाउन का पालन करें दोस्तों। समाज का जिम्मेदार नागरिक होने के कारण हम सब का दोस्तों यह कर्तव्य है कि लॉकडाउन का पालन किया जाए दोस्तों। तो घर से बाहर ना निकले दोस्तों, कोई बहुत ज़रूरी काम हो, इमरजेंसी हो तो नहीं कर सकता दोस्तों, वरना फालतू तफरी लेने के लिए घर से ना निकले। बाहर थोड़ा वो मतलब सेफ भी नहीं है और वैसे भी मतलब बाहर बहुत कड़ा, बहुत आर्मी पुलिस की बहुत कड़ाई भी है दोस्तों। तो मैं चाहूँगा कि आपका वाहन छीना जाए या ऐसी कोई बात हो, उससे बेहतर है दोस्तों कि आप घर पे रहें, एंजॉय करें दोस्तों। आपको रेगुलर आज की इस क्लास के लिए दोस्तों फीडबैक देंगे, क्योंकि आज क्वेश्चन पाँच बढ़ा दिएंगे दोस्तों। कल से कोशिश कर रहा हूं दोस्तों कि मैं आपको दे पाऊँ कम से कम बीस क्वेश्चन। और दोस्तों ध्यान रखेंगे, अब कल से CTET में पंद्रह क्वेश्चन आएंगे दोस्तों। देखिए दोस्तों आप, आप सबको मालूम है CTET में दोस्तों व्याख्या देनी पड़ती है और व्याख्या बहुत लंबी चौड़ी हो जाती है यार। आप जानते हैं मैं रट्टा मार के पढ़ा नहीं सकता और मैं नहीं चाहता बिना व्याख्या देते पढ़ाऊँ। तो दोस्तों ठीक है, अपना फीडबैक देते रहिएगा, यह लेक्चर कैसा लगा। और दोस्तों आपको कम से कम कोशिश कर रहा हूँ कि इससे पहले कि आपकी ऑफलाइन क्लासेस शुरू हों, जो हमारे स्टूडेंट हों या ऑनलाइन प्रैक्टिसेज और भी ज़्यादा बढ़ाऊँ, मैं चाहता हूँ आप चार पाँच सौ क्वेश्चन पॉइंट के रूप में दोस्तों कलेक्ट कर लें। चलिए दोस्तों एंजॉय करिए। With this I R P Mishra would like to close you guys. Thank you, thanks, thanks a lot.